हेलो बच्चों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Geet Edutalk पर और मैं लेके आई हूँ आपके लिए मैथ्स फंडामेंटल सीरीज़। तो मेरे चैनल को please like, share and subscribe ज़रूर कीजिए। तो आज का हमारा टॉपिक है ल स तथा म स ज्ञात करना, जिसको हम एक्सटेंडेड फॉर्म में बोलते हैं लघुत्तम समापवर्त्य तथा महत्तम समापवर्तक। ये दोनों टर्म ही बड़ी कंफ्यूजिंग है क्योंकि प्राइमरी लेवल पे अगर देखा जाए तो समापवर्त्य, समापवर्तक, अपवर्तक तथा अपवर्त्य ऐसे शब्दों का प्रयोग करते हैं। और जब हम सिक्स क्लास से अबव हो जाते हैं तो वहाँ पर हम गुणज और गुणनखंड का प्रयोग करते हैं। तो मैं ये वीडियो इसलिए लेके आई हूँ ताकि सारा कंफ्यूजन खत्म हो जाए और जब आप टेंथ में भी हो आपको ये वीडियो तब भी हेल्प करेगी और जब आप सिक्स सेवन्थ में हैं ये तभी भी हेल्प करेगी। बिल्कुल फंडामेंटल बता रही हूँ मैं मैथ्स के, तो आप लोग मेरे साथ जुड़े रहिए। इस वीडियो में ये मैं इंट्रोडक्टरी पार्ट लाई हूँ, इसके बाद मैं इसके तीन वीडियोस और बनाऊंगी जिसमें मैं तीन इसके आगे के पार्ट इसमें मैं क्लियर करूँगी, ठीक है। तो देखिए, इसको ध्यान से देखिए कि लघुत्तम समापवर्त्य तथा महत्तम समापवर्तक क्या होता है। तो देखिए, लघुत्तम समापवर्त्य इंग्लिश में इसका एक ही नाम है, L C M, least common multiple short में बोलते हैं, और हिंदी में इसको ल स बोलते हैं, ऐसे हिंदी इसमें, ठीक है। महत्तम समापवर्तक इसको इंग्लिश में बोलते हैं हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, म स। लघुत्तम मतलब छोटा, समा प्लस अपवर्त्य और अपवर्तक। तो यहाँ पर अपवर्त्य और अपवर्तक मैंने एक्सप्लेन करा है। अपवर्त्य मतलब गुणज और अपवर्तक मीन्स गुणनखंड, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि ये लघुत्तम मतलब छोटा, समा मतलब कॉमन, अपवर्त्य मतलब गुणज, छोटा कॉमन जो गुणज होगा, छोटा कॉमन गुणज है ना, यही तो बना है। और महत्तम समापवर्तक भी बड़ा हाईएस्ट जो कॉमन है और फैक्टर अपवर्तक मतलब जो फैक्टर है, जो गुणनखंड है, ठीक है। तो ये गुणनखंड से आप कंफ्यूज मत हो, अपवर्तक और गुणनखंड से कंफ्यूज मत हो। जो अपवर्तक है वही क्या है आपका गुणनखंड है, जो अपवर्त्य है वही गुणज है, ठीक है। क्योंकि बच्चे गुणज और गुणनखंड तो समझ लेते हैं, अपवर्त्य और अपवर्तक थोड़ा सा समझने में उनको दिक्कत होती है। तो लघुत्तम समापवर्त्य होता क्या है, L.C.M. दो या दो से अधिक दी गई संख्याओं को लघुत्तम समापवर्त्य, वह छोटी से छोटी संख्या होती है। जो देखो आपको दो संख्याएं दी हो या दो से ज्यादा दी हो, तो उसमें जो छोटी से छोटी संख्या होगी और जो उसको उसको पूरी तरह से विभाजित कर दे, ठीक है। अब जैसे पंद्रह तथा बीस का लस साठ, तो पंद्रह बीस साठ को भाग कर देता है पूरी तरीके से, और बीस भी साठ को भाग कर देता है। तो ऐसी छोटी से छोटी संख्या, ऐसा तो एक सौ बीस भी है, पंद्रह से एक सौ बीस भी जाता है और ये भी जाता है, ठीक है। लेकिन हम यहाँ बात कर रहे हैं कि छोटी से छोटी संख्या, तो वो क्या है? साठ। साठ एक ऐसा नंबर है जो पंद्रह से भी कट जाएगा और बीस से भी कट जाएगा। तो ल समझ में आया आपको? वह छोटी से छोटी संख्या होती है जो प्रत्येक दी गई संख्या को पूरी पूरी संख्या से पूरी पूरी विभाजित हो सके। आई बात समझ में? ठीक है? यानी पंद्रह से भी विभाजित हो जाए और बीस से विभाजित हो जाए। और महत्तम समापवर्तक क्या होता है? वह बड़ी से बड़ी संख्या होती है जो दी गई संख्याओं को पूरा पूरा विभाजित कर सके। वो ऐसा नंबर जो उन दोनों को डिवाइड कर सके। दोनों का अलग मतलब है, ठीक है? पंद्रह और बीस से कौन कौन डिवाइड करेगा इसको? पाँच और चालीस और पचास को दस। और नंबर भी कर सकते हैं, लेकिन हमें बड़ा से बड़ा नंबर लेना है, ठीक है? अच्छा अब मैं थोड़ा सा इसका एक ट्रिक बता देती हूँ। एलसीएम को यह विभाजित होता है। एलसीएम क्या होता है? विभाजित होता है, जैसे साठ है, वो पंद्रह और बीस से विभाजित होगा, ठीक है? और जो H होता है, इससे विभाजित करते हैं। जो H होता है, ये पाँच है, इससे विभाजित करता है। तो मैंने एलसीएम को बोल दिया mango. L C M M M last में है ना तो एलसीएम को मैंने बोल दिया मैंगो और H C F को बोल दिया मैंने नाइफ। तो यानी मैंगो एलसीएम ऐसी संख्या होती है जिसको काटा जाता है और H C F ऐसी संख्या होती है जिससे काटा जाता है। तो मैंने H C F को बोल दिया नाइफ और एलसीएम को बोल दिया मैंगो। ओके, चलो, तो अब कंफ्यूज मत होना L C M H C F को किस तरह से क्या बोलते हैं, कैसे समझा जाता है इसको, ठीक है। आपको उसकी डेफिनेशन रटनी नहीं है, बट आपको समझना है कि इन दोनों में डिफरेंस क्या है। तो इसको ज्ञात करने की विधियाँ हैं, ल स तथा म स ज्ञात करने की विधि। तो आप ये ध्यान रखिएगा कि एक मेथड वन है सूची विधि, लिस्टिंग मेथड। ऐसे आपकी बुक्स में इसका नाम नहीं मिलेगा, बट इसका जिक्र जरूर होगा जब आपको गुणनखंड और गुणज पढ़ाया जाएगा और आपसे बोला जाएगा कि गुणज और गुणनखंड की सहायता से ल स ज्ञात करिए। तो अलग अलग तरीके हैं ल स ज्ञात करने के। तो मैं तीन मेथड्स की बात करती हूँ, तीन मेथड्स हैं टोटल। तो सूची में सूची विधि है, भाग विधि है और अभाज्य गुणनखंड विधि। यानी सूची विधि में आपको ल स म स यानी दो क्वेश्चन यहाँ पर बनते हैं। भाग विधि से आपको ल स सीखना है, भाग विधि से म स सीखना है और अभाज्य गुणनखंड विधि से ल स सीखना है और अभाज्य इसी से ही आपको म स सीखना है, ठीक है। तो आप पहले तो तीन विधियां ध्यान रखिए कि आपको तीन मेथड यूज करने हैं। जब आप प्राइमरी लेवल पे होते हैं तो आपको ये वाला मेथड आपको इंट्रोड्यूस कराया जाता है और ये मेथड इंट्रोड्यूस कराया जाता है। एट्थ के बाद आप अभाज्य गुणनखंड विधि में करते हैं जब आप गुणनखंड सिखाए जाते हैं आपको, ठीक है। तो आपका जो मोस्ट कॉमन मेथड है वो भाग विधि है। तो जब आप भिन्नों के कोई प्रश्न करेंगे और जब आप परिमेय संख्याओं को हल करेंगे तो आप वहां पर जब ल से निकालेंगे तो आप मेथड नंबर टू का टू को ही यूज करेंगे, ठीक है। अब बाकी जो मेथड है वो टाइम कंज्यूमिंग है, तो जब आपसे कहा जाए तभी आप उस मेथड को यूज करो, अदरवाइज जब आपको मेथड यूज करना होगा तो आप भाग विधि को यूज करेंगे, ठीक है। तो मैंने इसमें थोड़ा सा ऐड कर दिया है कि सूची विधि में गुणज और गुणज के गुणन तथा गुणनखंड की समझ होनी चाहिए। यानी जो पहला मेथड है इसमें आपको गुणज पता होने चाहिए और गुणनखंड पता होने चाहिए। दूसरे मेथड में आपको गुणज और गुणनखंड का कुछ नॉलेज नहीं है, इसमें आपको सीधे भाग विधि लगानी है, ठीक है? तो इसलिए सबसे जो कॉमन है, ठीक है, जो कॉमन मेथड है वो ये है। तो इसलिए आपको ये विधि सबसे ज़्यादा सिखाई जाती है छोटी क्लासेस में। और जब आपका क्लासेस बढ़ती रहती हैं, जब आपका कंपटीशन, अगर आप मैं कंपटीशन के बच्चों की बात करूँ तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम के बच्चे जब आते हैं, उनके लिए क्वेश्चंस आते हैं तो उनको तीनों विधियाँ ही सीखनी पड़ती है, तीनों मेथड, क्योंकि वो ऐसा ऑब्जेक्टिव डाल देते हैं क्वेश्चन एग्जाम में कि आपको वो आना चाहिए, ठीक है। बट मैं अगर स्कूल के बच्चों की बात करूं तो स्कूल के जो बच्चे हैं वो मेथड टू को ज़्यादा फोकस करते हैं, जो जो सिक्स टू एट तक के स्टूडेंट्स हैं वो सिक्स तक के स्टूडेंट हैं, और जो सेवन्थ एट्थ में आपका फिर अभाज्य गुणनखंड विधि जाती है। और ये टेंथ में भी आजकल स्पेशली क्वेश्चन बनता है कि अभाज्य गुणनखंड विधि से इनका L.C.M. ज्ञात करिए और H.C.F. ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो मैंने बोल दिया, मैंने बता दिया आपको कि सूची विधि में आपको गुणज गुणनखंड की समझ होनी चाहिए। ये बेटा एक्स्ट्रा है और आपको नोट करना है नोट करो, नहीं तो ये मैं आपको जस्ट एक इन्फॉर्मेशन के लिए बता रही हूँ। सबसे अधिक भाग विधि का प्रयोग करते हैं लस ज्ञात करने के लिए, सबसे अधिक अभाज्य गुणनखंड विधि का प्रयोग करते हैं मस ज्ञात करने के लिए। तो ये एक्स्ट्रा है, आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, ठीक है। तो I hope आपको थोड़ा बहुत समझ में आया होगा इसका introduction पार्ट कि क्या होता है आपका लस और मस, और तीन विधियां हैं, आपको सिर्फ और सिर्फ इतना याद रखना है, ठीक है। ओके, तो thanks for watching. अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आते हैं तो आप प्लीज़ लाइक करिए ताकि मुझे भी लगे।